आज हम इस वीडियो के माद्यम से दस्ती समन के बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे दस्ती का प्रोसीजर क्या है और ये होता क्या है दस्ती का अर्थ होता है बाई हैंट यानि कि क्लाइंट को समन की कॉपी या notice की copy physically रूप से अपने हाथ से देना code द्वारा client के खिलाफ एक प्रकार का visist आदेश होता है जो की staff को physically रूप से उस client को देना होता है और उसे collection के लिए pressurize करना होता है यह जो दस्ति संबन की दो copies है वह head office द्वारा branches में courier द्वारा भेज दी जाएगी और ब्रांच में जो भी स्टाफ है जब भी वह क्लाइंट के विजिट करें तो इन दोनों कॉपियों को अपने साथ ले जावें और सेल्स एप में टॉप राइट कॉर्णर पे सर्च वाले आइकन पे क्लिक करके उस क्लाइंट की क्लाइंट रेसिविंग क्लाइंट साइनिंग फोटो एच अप लोड यहाँ पर केमरा और गैलरी के माध्यम से जो दस्ती समन आप क्लाइंट के ले जा रहे हैं उसकी कॉपिज यहाँ पर अप लोड करें ध्यान रखिएगा आपको यहाँ पर जो notice, summon, दस्ती, available warrant, non-vailable warrant और PO जो दिखाए गए हैं वो आपको यहाँ पर उनकी receiving client से लेनी है और यहाँ पर वो document upload करने है हो upload वाले column में जो भी courier द्वारा आपको भीजा गया है उसकी copy यहाँ पर भी upload head office द्वारा कर दी जाएगी यहाँ पर हम बात करेंगे सिर्फ दस्ती सम्मन की, दस्ती सम्मन वाले column में जो client receiving है तो इसका जो एक copy है जिस पर आप client के signature लेंगे और उसकी KYC भी तो आप यहाँ client receiving वाले column पर जाके upload कर देवे camera यह gallery के माध्यम से ठीक इसी प्रकार जब भी client उस दस्ती सम्मन की copy पर sign कर रहे हैं तो उसी दोरां तुरंत आप एक photo capture करें और client signing photo वाले column में जो दस्ती वाला section है यहाँ पर camera या gallery के माध्यम से photo upload करें ध्यान रखिएगा यह जो दस्ती सम्मन है जितने भी आपको head office से भेजे जा रहे हैं उन सभी को एकत्र करके client से receiving करके वापस से head office भेजने हैं द्यान्यवार कर्पस्ग झाल और भेज़